ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी कलरफुल हमारी मैकरोनी। इसमें आप सब्जियां अपने मन से यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत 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 हेल्दी है एंड टेस्टी है। तो चलिए देखते हैं कि हमें कैसे बनानी है। तो चलिए देखते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देख सकते हैं आप, हम आज बनाने जा रहे हैं मैकरोनी। तो ये हमारी एक बाउल मैकरोनी है जिसको हम आज बनाएंगे और ये काफ़ी हेल्दी एंड टेस्टी बनकर तैयार होगी। जो बच्चे सब्जी वगैरह नहीं खाते हैं वो भी खाएंगे। तो ये देख सकते हैं हमने एक भगोने में, ये एक पतीले में पानी लिया हुआ है, उसमें हम डाल रहे हैं दो स्पून ऑयल, जिसकी वजह से हमारी मैकरोनी आपस में चिपकेगी नहीं और एकदम स्टिकी सी नहीं बनेगी, बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी बनेगी। तो ये देख सकते हैं पानी में हम लगभग बॉयल कर लेंगे इसको, पानी को अच्छे से बॉयल आ जाए। ये देखिए बॉयल आ चुका है। तो अपने इसमें डालेंगे मैकरोनी और इसमें डालेंगे हम हरी ताज़ा मटर, जो कि इस समय खूब अच्छे से आ रही है ठंडियों में। तो इसको अब हम बॉयल कर लेंगे। तो इसको हम चलाते हुए बॉयल करेंगे जिससे कि आपस में ना चिपके और ना ही तली में चिपके। तो देखिए गाइस अच्छे से हम इसे हिलाते हुए पकाएंगे और बहुत नहीं पकाना है, मुश्किल से एक या दो बॉयल करने हैं, यानी लगभग लगभग एक से दो मिनट में पकाना है, दो मिनट तक पकाना है। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि बहुत ज़्यादा कुक करेंगे तो मैसी हो जाएगा। ये देखिए गाइस इस समय काफ़ी अच्छी और टेस्टी रेड रेड बिल्कुल गाजर आती हैं। तो ये हमने मीडियम साइज़ की दो गाजर ले ली हैं, जिनको जिनका हम ऊपर का छिलका हटा देंगे और इनको वॉश कर लेंगे अच्छे से। और ये देखिए ऊपर का पार्ट और ये नीचे का पार्ट हम कट करके हटाएंगे और वॉश करके इनको महीन चॉप कर लेंगे। गाइस देखिए जब तक हमने इतना इंतज़ाम किया तब तक हमारा मैकरोनी बॉयल हो चुका है, मैकरोनी और मटर। तो चलिए इसको भी हम अलग से निकालेंगे। एक बात और गाइस हम आपसे बोलना चाहेंगे कि आपको मैकरोनी टूटी टूटी सी लग रही होगी, तो ये हमारी बहुत ज़्यादा कुक नहीं हुई है, बट जो हमने मैकरोनी मंगवाई थी वो अच्छी नहीं थी, थोड़ा सा क्रैकी माइक्रो मैकरोनी थी जो कि बॉयल करने से टूट गई है। तो आप लोग अच्छी सी मैकरोनी लें तो इस तरह की देखिए जाली लेंगे जिसमें कि हम निकाल देंगे। ये देखिए गाइस हमने गाजर को कट कर लिया है, बिल्कुल महीन चॉप कर लिया है। अब एक टमाटर को चॉप करेंगे इसमें और देखिए एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे और एक हरी मिर्च डालेंगे क्योंकि हम बच्चों के लिए बना रहे हैं।
आप बड़ों के लिए बनाएं तो आप बड़ों के हिसाब से इसमें कर सकते हैं तीखा। ये देखिए अब हमने एक दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, जिनको हम बारीक बारीक, बहुत बारीक नहीं करेंगे, मगर हाँ बारीक करेंगे, क्योंकि बच्चे होते हैं ना तो वो प्याज भी निकाल देते हैं, इस वजह से। ये देखिए हमने हाफ टेबल स्पून ज़ीरा डाला है, दो से तीन पिंच हींग और जो बारीक प्याज कट करके रखा था उसको भी हम फ्राई करेंगे। और इसको हमें बहुत फ्राई नहीं करना है, बस ट्रांसपेरेंट हो जाए, बस इतना हमें इसको कुक करना है। अब ये देखिए टमाटर, अदरक और मिर्च का जो पेस्ट बना कर रखा था, मतलब कट करके रखा था बारीक, उसको हम इसमें डाल लेंगे। अब कुछ फ्लेवरफुल मसाले हम ऐड करेंगे। तो ये देखिए धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, ये हल्दी पाउडर स्वाद के रंग के लिए, और ये हम लाल मिर्च ऐड करेंगे। तीखा अपने हिसाब से आप कर सकते हैं, थोड़ा सा हमने लाल मिर्च ऐड किया हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। तो इसको अब हम चलाते हुए पका लेंगे। इसमें अब हमने अपनी चॉप की हुई गा, गाजर ऐड कर देंगे। चॉप की हुई गाजर ऐड की है। अब इसमें हम सब्जियों के हिसाब से डालेंगे नमक। ये देखिए सब्जियों के हिसाब से डालना है, क्योंकि हमारी जिससे सब्जियां जो हैं सॉफ्ट हो जाएं और अच्छे से कुक हो जाएं, कच्ची ना रहें। वैसे तो हमने सब्जियां इसमें बहुत बारीक कट करके डाली हैं, तो ये बहुत जल्दी कुक हो जाएंगी, सॉफ्ट हो जाएंगी। तो देखिए इसे चलाते चलाते हमें इसे पका लेना है। और अब हमें क्या करना है, इसमें डालना है म्यूनीज़। तो हमने दो स्पून म्यूनीज़ अपनी ले ली है। म्यूनीज़ डालने से ये क्रीमी एकदम टेक्सचर इसका क्रीमी और बहुत टेस्टी बनेगा, जिससे बच्चों को बहुत पसंद आएगा। और ये हमने लिया है टोमेटो सॉस दो स्पून उसी म्यूनीज़ की कटोरी में, तो उसको भी हम ऐड करेंगे इसमें, इससे भी टेस्ट बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा। तो इसको चलाते हुए इसको भी हम कुक कर लेंगे। ये देखिए गाइस कुक होने लगा। तो अब क्या करेंगे, कटोरी में हमारी म्यूनीज़ वाली कटोरी में, यानी सॉस वाली कटोरी में काफ़ी सॉस था, इस वजह से हमने दो स्पून हमने पानी लिया और ऐड कर दिया है। अब इसको पकाते हुए कुक करेंगे, जिससे कि सब्जियां हमारी सॉफ्ट हो जाएं। अब देखिए सब्जियां सॉफ्ट हो चुकी हैं, तो मटर और मैकरोनी जो हमने बॉयल करके रखी थी वो भी ऐड करेंगे इसमें। गाइस आप सब जानते होंगे कि हमारी गाजर है जो बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, आंखों की रोशनी बढ़ाती है और भी हेल्थ अच्छी होती है। मटर में भी बहुत कुछ होता है, तो ये आज इस समय सीजन की जो सब्जियां हैं वो बच्चों को बहुत ज़रूरी है खिलाना। तो इम्यूनिटी बूस्ट भी होता है, शरीर भी सही रहता है, तो ये सब बहुत ज़रूरी होता है। तो इसमें हमने नमक ऐड कर दिया है स्वाद के अनुसार। देखिए गाइस हमने सब्जियों में नमक पहले ही ऐड किया था, अब ये नमक जो हम ऐड कर रहे हैं वो नमक मैकरोनी के हिसाब से ऐड कर रहे हैं। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं पिज़्ज़ा सीजनिंग, जिससे कि थोड़ा सा उसका टेस्ट पिज़्ज़े की तरह आए। तो ये देखिए अब हरी धनिया डालेंगे और हम इसे गार्निश करके सर्व करेंगे। गाइस इसको ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। तो ये देखिए गाइस, हमने इसको सर्व कर दिया है। ये देखिए कितनी यम्मी और कितनी कलरफुल लग रही है, ग्रीन रेड बिल्कुल। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको प्लीज़ पसंद आए तो अपने कमेंट ज़रूर बताइए बताइएगा कि कैसी लगी हमारी ये रेसिपी और आपको आगे कौन सी रेसिपी जाननी है तो वो भी हमें बताइएगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा और अपने कमेंट ज़रूर बताइएगा। तो ये रही आज की हमारी ये रेसिपी। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye, see you.